prime TV, सच साहस सरोकार।
अशोक गहलोत कांग्रेस अध्यक्ष का नहीं लड़ेंगे चुनाव, बोले सीएम का फैसला लेंगी सोनिया गांधी। पंजाब विधानसभा में कांग्रेस का हंगामा, मंत्री फौजा सिंह की बर्खास्तगी को लेकर किया वॉकआउट। मुकेश अंबानी को मिलेगी Z+ security, IB की सिफारिश पर गृह मंत्रालय का फैसला। अवैध बालू खनन को लेकर दो गुटों में गोलाबारी, 4 की मौत। T20 world cup से बाहर हुए जसप्रीत बुमराह, पीठ की चोट के कारण नहीं खेलेंगे मैच। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime TV. शुरू करते हैं बिहार की खबरों के साथ। भागलपुर जिला के पीरपैती प्रखंड के पीरपैती थाना क्षेत्र के प्रखंड के ट्राइसम भवन में दुर्गा पूजा एवं नगर पंचायत चुनाव को लेकर शांति समिति की बैठक विकास पदाधिकारी चंदन कुमार चक्रवर्ती की अध्यक्षता में की गई। इस मौके पर शांति समिति सदस्य, जनप्रतिनिधि और नगर पंचायत के उम्मीदवार के द्वारा विभिन्न समस्याओं पर चर्चा की गई। इस बैठक का थाना अध्यक्ष राजकुमार प्रसाद के द्वारा संज्ञान लिया गया। साथ ही थाना अध्यक्ष ने सुरक्षा व्यवस्था के साथ शांतिपूर्ण ढंग से पर्व मनाने के लिए लोगों से अपील की है। खबर पटना से है, जहां बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल का प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि 2020 तक बिहार में उद्योग विभाग जनता दल यूनाइटेड के पास था। बिहार में उद्योग इसके कार्यालय में नहीं लगाया। बीजेपी के मंत्री शहनवाज हुसैन ने उद्योग लगाने का काम किया। साथ ही आगे उन्होंने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तेजस्वी प्रसाद यादव की दया पर हैं। आगे उन्होंने क्या कहा, चलिए आपको सुनाते हैं।
उनके जो मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं उस रास्ते में वो बढ़ चले हैं महागठबंधन में जा करके, तो 1,15,000 शिक्षकों की नौकरियां दें। हम लोगों के साथ ऑलरेडी 2,34,000 नौकरियां फाइनल हो गई थी, जिनको इन्होंने एक साजिश के तहत रोक के रखा था। तो वो कम से कम वो जो 2,34,000 नौकरियां फाइनल हो गई थी एनडीए के तहत, उतनी तो नौकरियां दे दें। हाँ, उसके ऊपर अगर वह देंगे और 10 लाख का आंकड़ा वह पूरा करेंगे, बल्कि अब तो वह 20 लाख की बात कर रहे हैं, 20 लाख का आंकड़ा 2,34,000 के ऊपर जितनी भी वो नौकरियां देंगे, निश्चित तौर पे मैं उनको क्रेडिट दूंगा।
खबर पटना से है, जहां पीएफआई के बैन होने पर भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व राज्यसभा सांसद गोपाल नारायण सिंह ने कहा है कि सीबीआई व एनआईए तमाम गतिविधियों को बहुत पहले से नजर बनाई हुई थी और इसके बाद ही ये फैसला लिया गया है और इनको अभी 5 साल के लिए ही बैन किया गया है ताकि जिस तरह से अपना पांव पसार रहा था उस पर रोक लगे। जेडीयू क्या कह रही है मैं तो नहीं जानता, लेकिन देश के एकता के लिए और देश की सुरक्षा के लिए जो भी कदम उठाए गए हैं वो सही है। तो आइए सुनते हैं सांसद गोपाल नारायण सिंह ने क्या कुछ कहा।
सबूत देखिए, जदयू के मंत्री को कितना ज्ञान है ये हम नहीं समझते हैं, और अगर उनको ज्ञान रहता तो इस तरह का प्रश्न नहीं पूछते, क्योंकि लगातार पीएफआई पर लगातार 2-3 महीनों से एनआईए लगा हुआ था, सीबीआई लगी हुई थी, और हर एक गतिविधि को उनको वॉच किया जा रहा था। और उसके बाद पुख्ता पुख्ता सबूत होने के बाद तब ये रेड की व्यवस्था हुई है। और रेड में पहला रेड जो हुआ उसमें जितने लोग आए उनसे पूछताछ में जो मैटर सामने आया, उसके बाद सेकेंड रेड हुआ, और सब रेड होने के बाद पुख्ता सबूत होने के बाद तब बैन लगाया गया है। और बैन लगाया गया वही टेम्पोररी है 5 साल का, ताकि जैसे सिमी को बैन लगाने के बाद पीएफआई शुरू हो गया, इस परिस्थिति को फिर देश में आने देना नहीं है। 5 साल इनकी गतिविधि को वॉच करेगी गवर्नमेंट, और वॉच करने के बाद कड़ा रुख अपनाएगी, उसके बाद जो रिपरकशन होगा वही फाइनल होगा। उसके बाद 5 साल के बाद ही इनका होगा कि इस तरह के सोच वालों का या देश में क्या दुर्गति होगी और इस तरह पनपेंगे कि नहीं पनपेंगे, उसके बाद निर्णय होगा। देखिए।
खबर Nalanda से है, जहां राष्ट्रीय जनता दल के बिहार शरीफ के पूर्व प्रत्याशी सुनील साहब के द्वारा अपने आवास पर एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। बता दें कि नगर निगम के चुनाव में किस तरह की भ्रांतियां या फिर यूं कहें कि अफवाह उड़ाई जा रही थी, ऐसी अफवाहों पर विराम लगाने को लेकर राष्ट्रीय जनता दल के नेता द्वारा प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। इस प्रेस वार्ता के दौरान पत्रकारों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मैं बिहार शरीफ नगर निगम के मेयर प्रत्याशी से अपना नामांकन वापस लेने की घोषणा करता हूं।
कृष्ण मुरारी प्रसाद जी ने और जिला से पदाधिकारी आए हुए डायरेक्टर साहब ने प्रखंड विकास पदाधिकारी के प्रमुख और जिला परिषद की उपस्थिति में हम लोग डस्टबिन का वितरण किए हैं और जनता का यह एक संदेश और मैसेज दिया गया है, उनको बताया गया है कि अपने अपने घर से जो भी कचरा रखना है, बिगना है, वह डब्बा न बिगे, ताकि साफ सफाई रहे, रोग बीमारी से दूर रहें, तब हम लोग का स्वच्छ रहेंगे।
जब पार्टी का निर्देश आया, 24 तारीख तक नामांकन था, हमने ये इस उम्मीद से अपना नाम नामांकन किया था कि पार्टी समर्थन यदि मिला तो हम उम्मीदवार बनेंगे, लेकिन पार्टी का 26 तारीख को आ गया कि लेटर कि आपको न तो उम्मीदवार बनना है और न ही पार्टी कोई समर्थन देगी, जो लेटर आप शायद आपको दिखाया भी हमने। तो इस वजह से हमने अपना नामांकन वापस लिया। दल के बगैर मेरा कोई वजूद नहीं है।
खबर भागलपुर से है, जहां जिला अधिकारी सुब्रत कुमार सेन की अध्यक्षता में बीपीएससी की 67 में से संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी की समीक्षा की गई। समीक्षा बैठक में 67 में बीपीएससी परीक्षा में जुड़े सभी परीक्षा केंद्रों के केंद्रीय अध्यक्ष, सारे पुलिस पदाधिकारी, स्टैटिक मजिस्ट्रेट, जोनल मजिस्ट्रेट उपस्थित थे। ये परीक्षा शहर के 53 और नवगछिया के 5 केंद्रों पर कराई जाएगी। वहीं जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने बताया कि परीक्षा को सफल बनाने के लिए 28 जोन में बांटकर स्टैटिक दंडाधिकारी, गश्ती दल, सह जोनल दंड अधिकारी, उड़न दस्ता, सुपर जोनल दंड अधिकारी, पुलिस पदाधिकारी और पुलिस बल की तैनाती रहेगी।
बीपीएससी की आपको पता है कि परीक्षा जो है वो आयोजित हो रही है 30 तारीख को और 58 टोटल सेंटर्स हैं यहाँ भागलपुर और नौगछिया में। तो आप लोगों ने देखा ही है कि इस बार हम लोगों ने सब लोगों को ब्रीफिंग के लिए बुलाया था। काफ़ी संख्या में जो है केंद्राधीक्षक, सारे पुलिस पदाधिकारी, स्टैटिक मजिस्ट्रेट, जोनल मजिस्ट्रेट, मतलब इस एग्ज़ाम से जुड़े हुए जितने भी पदाधिकारी कर्मी हैं सबको हम लोगों ने बुला करके ब्रीफ किया है। जिला शिक्षा पदाधिकारी के स्तर से ऑलरेडी पहले ब्रीफिंग हो चुकी है और कहीं कोई समस्या नहीं है, बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से परीक्षा संपन्न है।
Nalanda जिले से एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां राजगीर पुलिस द्वारा ई श्रम कार्ड के नाम पर ठगी करते दो ठगों को लोगों की मदद से रंगे हाथों धर दबोचा गया, जो बीते 3 दिनों से राजगीर में अपना अड्डा जमा कर ई श्रम कार्ड के नाम पर दर्जनों लोगों के खाते से रुपए उड़ाने का काम कर रहे थे। इन दो ठगों में से एक फरार है, जिसकी तलाश में पुलिस जुटी हुई है। बताया जा रहा है कि गिरफ्तार ठग जोजपा मुंगेर जिला की IT cell का जिला अध्यक्ष रोहित सिंह है, जो उधर इस मामले में थाना अध्यक्ष ने कहा है कि ग्रामीणों द्वारा सूचना देने पर पुलिस को ठग कार सहित कब्जे में ले लिया गया है। थाना अध्यक्ष ने आगे बताया कि गिरफ्तार ठग रोहित सिंह ने कबूला है कि हम लोग 3 दिवसीय लोजपा प्रशिक्षण शिविर में शामिल होने आए थे। प्रशिक्षण के बाद हम लोग ठगी के काम में जुटे थे।
अंगूठा लगाया, आश्रम कार्ड मांगा, आधार कार्ड मांगा, मोबाइल नंबर मांगा। मैंने पैसा कहा कि हाँ अंगूठा लगवाया और बाद में कहा कि 3 तारीख के पैसा आएगा।
अब पैसा 3 तारीख के पहले अकाउंट से पैसा कट गया।
हाँ, कट गया।
कितना पैसा कटा है?
16,000।
अथी करबो, पैसा मिलेगा 3000 रुपया, जकरा में 300 रुपया हम लेंगी, बाकी तुमको पैसा रहेगा, जे कहलखिन। तो सब ओदा बादी बनबऽ लगलखिन तऽ हमहूँ बनेलियै हका। तो ओकर बाद में फेर कहलखिन कि आओ किसको है, तो कहलियै नहीं। तो वह अंगूठा लेलखिन आ वह खाता नंबर लेलखिन आ वह मोबाइल नंबर लेलखिन आ अंगूठवा लेलखिन।
पैसा
पैसा 10,000 चेक कराइए तो 5 रुपया मूल खुलम।
अकाउंट से पैसा गायब हो गया। हाँ।
भागलपुर में कुछ दिनों पहले हुई हत्या में पुलिस ने एक्शन लिया। बता दें कि हबीबपुर करोड़ी बाजार मोमिन टोला का रहने वाला मोहम्मद सन्नी को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इस मामले में मृतक के भाई के आधार पर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है, जिसके विरुद्ध मुकदमा दर्ज किया गया है। आरोपी के पास एक देशी पिस्टल और घटनास्थल से 2 खोखा भी बरामद किया गया है।
भी ऐसी कोई गंभीर हत्या या लूट जैसी घटनाएं होती है और सभी वरीय पुलिस पदाधिकारी घटनास्थल पर जाकर खुद ही घटना का अनुसंधान का नियंत्रण करते हैं और हम लोगों का प्रयास रहता है कि घटना का जल्द से जल्द खुलासा हो और जो भी अपराधी इसमें सम्मिलित है उनकी गिरफ्तारी भी जल्द से जल्द हो और साथ ही जो भी साक्ष्य संकलन किए जाने हैं उन साक्ष्यों को संकलित किया जाता है, गवाहों का बयान लिया जाता है और उनका प्रदर्श बनाकर न्यायालय में प्रस्तुत किया जाता है।
बिहार के सबसे बड़े घोटालों में एक भागलपुर का बहुचर्चित सृजन घोटाला मामले में बड़ा अपडेट सामने आया है। सृजन मामले की सुनवाई कर रही पटना सीबीआई की विशेष अदालत ने सृजन घोटाले के एक मामले में भागलपुर के पूर्व डीएम आईएएस अधिकारी वीरेंद्र प्रताप यादव के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है। वीरेंद्र प्रसाद यादव की जमानत याचिका खारिज हो गई है। गिरफ्तारी वारंट जारी होने के बाद उनकी मुश्किलें बढ़ गई हैं। बता दें कि इस पर आरोप है कि उन्होंने अपने पद का दुरुपयोग करते हुए अन्य अभियुक्तों के साथ मिलकर 2 चेक के माध्यम से करोड़ों रुपए का गबन किया है। खबर आरा से है, जहां कलेक्ट्री घाट पर देर शाम घर से निकले एक युवक का शव डीएम एसपी ऑफिस के समीप शव मिलने से सनसनी फैल गई। लोगों ने शव को पड़ा देख तत्काल इस घटना की सूचना पुलिस को दी। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेजकर मामले की छानबीन में जुट गई।
कलेक्ट्री के पास में 8 बजे के बाद में वो आया ही नहीं। सुबह में हम जब घूमने के लिए जा रहे थे तो पता चला कि मतलब वहाँ पर भीड़ मचा हुआ था। तो हम देखे तो ये हमारा भतीजा है, तो उसको कोई पानी में डुबा कर मार के बाहर फेंक दिया है।
क्या आप लोगों किसी पे शक जाहिर कर रहे हैं?
सब हम किस पे करें? अब तो उसके मोबाइल से पता चलेगा कि कौन फ़ोन किया था।
घर से निकलने के पहले क्या बोल के गए थे?
कोई लड़का का फ़ोन आया था।
ये बताए थे।
हाँ,
ये क्या नाम है इनका?
बीटू।
मोहल्लम को नखे थी मजार की का कहला पीर बाबा गला।
कौन जगह?
तो तालाब ला वो जो छेदवाली के जरिए इसका लाश गिरा हुआ था।
मौके पे पहुंचे आप लोग ने क्या देखा? मौके पे पहुंच करके क्या देखे?
माने कैसे, माने पानी में डूबने से मौत हुई या फिर कैसे?
अब कैसे पता, हम लोग गिरा हुआ था थाना पर सूचना मिला, जाके देखिए सूर्य मंदिर के पास कुछ थी है, कुछ अलग हुआ था। हम गए तो लाश गिरा हुआ, पब्लिक जुटा हुआ था।
खबर भागलपुर से है, जहां ट्रेनों में छिनतई करने वाले एक बदमाश को लोगों ने धर दबोचा और ट्रेन में ही लटका कर अगले स्टेशन ले जाकर खूब धुनाई की, जिसका वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में बदमाश लहूलुहान हो गया है। ट्रेन में बैठे यात्रियों ने ये वीडियो बनाया है। बता दें कि ममलखा से कहलगांव के बीच लगातार फोन व चेन छिनतई की घटनाएं सामने आती हैं और ये मामला भागलपुर के ममलखा स्टेशन से घोघा स्टेशन के बीच का है। खबर लखीसराय से है, जहां community health centre Rampur Chanan में सफाई को लेकर लगातार सवाल उठ रहा है। ऐसे में यहां के सफाई कर्मी ने फिर डिलीवरी कक्ष की सफाई करने से इनकार कर दिया। इन लोगों ने वर्तमान में NAM पद पर स्थापित सुधा श्री पर आरोप लगाया था कि डिलीवरी कक्ष में सुधा श्री गंदगी फैली रहने के बावजूद उस गंदगी को साफ करने के लिए कक्ष में नहीं जाने दिया जाता और ANM सुधा हम पर आरोप लगाने का काम करती हैं।
हम लोग साफ करने के लिए यहाँ रुक के साफ करने के लिए साफ करेंगे तो साफ करने के लिए नहीं दी। बोला कि नहीं साहब, सुधा मैडम बोला नहीं करना है कि तुमको नहीं रहना है, तुम नहीं रहो यहाँ, जाओ।
कौन नहीं दी? क्यों?
वो कौन बोला यहाँ रहने, कौन बोला रुकने के लिए? तो हमने रितु चल गया दीदी, तो हम लोग रह के अपना साफ सफाई कर देते हैं, बढ़िया रहेगा। अब सबके सब चल जाएंगे तो फिर गंदगी रह जाएगा, तो हम लोग साफ करके अपना चल जाएंगे। बोला नहीं जो भी होगा भोरे होगा। हम लोग अभी हो गया कर देंगे, नहा धो के जिनमें जो होगा खा लेंगे, अगर होगा डिलीवरी तो रहेंगे, नहीं होगा तो घर चल जाएंगे। बोला तू लोग बड़ी पैसा लाई, 100 रुपया 50 रुपया लाई।
अच्छा
हमने साफ सफाई अगर 150 लिए तो बहुत बड़ा पहाड़ ले लिए।
काम तो जीएनएम का होता है, लेकिन अभी फ़िलहाल जीएनएम नहीं है उतना, तो एएनएम और जीएनएम दोनों मिलके काम
ठीक है। अब आप हमें एक बात बता देंगे कि अगर एएनएम काम करवाती है तो उस कक्ष की साफ सफाई होना वाजिब होता है या नहीं?
हाँ, वाजिब होता है।
एक सफाई कर्मी को उसकी सफाई के काम से भगा देना और ये कह देना कि जाओ साफ सफाई नहीं होगा, क्या ये सही है या गलत है?
सही तो नहीं है, लेकिन अगर ये रात में तो रहने का ज़रूरत नहीं है, मॉर्निंग में आके सफाई कर सकती है इन लोग।
रात में आप कहते हैं कि साफ सफाई करने की आवश्यकता नहीं है, और फिर जब सवाल उठेगा साफ सफाई का तो उसमें कौन फंसेंगे?
ऑब्वियसली सफाई कर्मचारी, क्योंकि मॉर्निंग में हम आके देखिए, कल मेरा ड्यूटी नहीं था, ठीक है।
खबर नवादा से है, जहां के सदर अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में बने शौचालयों की बेहतर साफ सफाई नहीं कराई जाती है और शौचालय की बदबू और गंदगी से इमरजेंसी वार्ड में मरीजों का प्रतिदिन इलाज करने वाले महिला व पुरुष डॉक्टर भी परेशान हैं। लेकिन अस्पताल प्रबंधक की लापरवाही व सुस्ती के चलते सफाई कार्य में लगी संस्था भी सफाई में कोताही बरत रही है। अधिकारियों द्वारा रोज निरीक्षण में किए जाते हैं, लेकिन इस समस्या पर किसी भी अधिकारी का ध्यान नहीं जाता है। अस्पताल प्रबंधक की लापरवाही से न सिर्फ गंदगी फैल रही है बल्कि इससे कई बीमारियों के फैलने का भी खतरा बना हुआ है। खबर नवादा से है, जहां पर बेंगलोर में लापता युवती मिली है। बता दें कि ये युवती बंगलौर के न्यू गुरुपंत पारलिया की निवासी है और अपने घर के नजदीक में संदिग्ध परिस्थिति में लापता हो गई थी, जो नवादा के अंसार नगर में भटकती मिली है, जिसकी सूचना स्थानीय लोगों ने पुलिस को दी। तो वहीं पुलिस और समाज सेवी रियाज उर्फ कल अपरसर नवाब के सहयोग से महिला को सुरक्षित उसके परिजनों को सौंपा गया।
उन्होंने आके बोला कि उन्होंने फ़ोन करके बोला कि हम हमारे बीवी को इसमें रखे हैं जतन से, आप आके लेके जाइए, हम उनका शुक्रिया बहुत अदा करते हैं।
आज आप लेके जा रहे हैं?
हाँ, लेके जो लड़की है हमारी बहन है, हम इधर रखे हुए हैं, आप टेंशन मत लीजिए, आराम से आके लेके जाइए। तो हम जब बोल दिए तो हम उधर से प्लेट पकड़ के सीधा इधर आ गए। मिसिंग कंप्लेंट किए थे और वो लड़के के ऊपर भी कंप्लेंट किए थे जो ऐसा लेके गया हुआ है बोल के।
मिसिंग का आज सुरक्षित मिल गई वो।
मिल गई।
ट्रेन से 21 तारीख को रेल में बिठाए, जुम्मा के दिन यहाँ ले के आए। वो कोसी की तरह जगह ले ले जगह वहाँ 3 रोज बंद करके रख डाले थे मुझे। वहाँ खाना पानी ला के देते, फिर लाक डाले चले जाते थे। बाद उधर बिजली कट गया, उधर करंट वाला कट कर को चले गया कर को इधर लाके मुझे साकिब छोड़ के उनके मामू ससुर ससुराल में फुल झमेला हुआ कर को उधर कहीं पे रास्ते पे छोड़ के चले गए मुझे। बाद इधर के लोग मुझे ले लगा को सेफ्टी से रखो, मुझे मेरे परिवार से मिला इसे
तो कौन था वो, जो कौन था वो लेके आया था वो आपको?
साकिब।
उन्होंने आके बोला कि उन्होंने फ़ोन करके बोला कि हम।
खबर नवादा से है, जहां अस्पताल की बड़ी लापरवाही सामने आई है, जहां नर्स ने नस की जगह इंजेक्शन मांस में लगा दिया, जिसके बाद पीड़ित के परिजनों ने अस्पताल में बवाल काटा। बता दें कि पीड़ित पेट की शिकायत लेकर हॉस्पिटल पहुंचा था, तो वहीं नवादा सदर अस्पताल में मौजूद चिकित्सक मनोज कुमार ने किसी तरह दंपत्ति को समझा बुझाकर हंगामा शांत कराया।
न तो मेरे डॉक्टर से दिखा रहे थे तो वो लिखे जांच लिखे, तो उसमें हमको टाइफाइड, तो उसमें लिखे सुई लिखे थे। तो वेन में मेरा सुई जब देने लगे तो हम बोले ठीक से दे रही थी, और हम बोले कि मैडम थोड़ा दर्द दे रहा है, फिर भी बोल रही है कि नहीं दर्द कहाँ दे रहा है, कहाँ दे रहा है, देते जा रही थी। फिर बोले दे रहा है मैडम दर्द, चिल्लाने लगी, नहीं दर्द है, आप झूठ बोल रहे हैं, ऐसे बोल रहे हैं, और तो नहीं दिया।
हम्म। फिर क्या हुआ? गलत जगह सुई लग रहा था क्या?
फिर हुआ मेरा कि दर्द रहा एकदम 1 घंटा आधा घंटा, हाँ गलत जगह जा रही थी।
गलत जगह सुई जा रहा था। कौन था वो? कौन थे?
मैडम को तो नाम नहीं याद।
बिहार के सहरसा जिले से बीते 22 सितंबर की देर रात शाम से गायब युवक का शव पुलिस ने शौर बाजार थाना अंतर्गत दुनिया गांव स्थित नहर के पास गड्ढे से बरामद किया है। तो वहीं पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। इस घटना को लेकर सदर एसडीपीओ संतोष कुमार ने बताया कि मृतक युवक के दोस्त को पकड़ा गया है। दोनों के बीच में आपसी विवाद था, इसी विवाद को लेकर उसकी हत्या कर दी गई है। उसी मित्र के निशानदेही पर शव को बरामद कर लिया गया है। एसडीपीओ ने यह भी बताया कि कुछ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है और पूछताछ जारी है।
तारीख के शाम से जो है 7 बजे के बाद से मेरा बेटा लापता है। हम रात में खोजे तो कहूँ पता नहीं चला। फिर 23 तारीख को जाके हम थाना में, सदर थाना में आवेदन दिए।
उसके बाद आज क्या हुआ?
आज मेरा बेटा का लाश बरामद है।
20 तारीख को हटियागाछी पटेल नगर से एक आवेदन दिया, जिसमें कि उन्होंने लिखा कि मेरे बेटा को किसी ने अपहरण कर लिया है 22 तारीख को। तो उसी पे खोजबीन जारी रही। हम लोगों के केस दर्ज करके इन्वेस्टिगेशन शुरू किया। इन्वेस्टिगेशन के तहत कुछ इनके मित्र लोगों को पकड़ा गया। मित्र में ही आपसी विवाद के कारण उन लोगों ने उसको ला के यहाँ मार दिया, जिसकी डेड बॉडी मिली।
बिहार की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।